नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका दनीव लॉंचर के इस यूटूब मंच पर आज 6 मार्च है और 6 मार्च की सुबह जब हम आपसे मुखातिब है उस वक्त तक राजनेतिक तोर पर सबसे महत्पूर्ण माने जाने वाले राज्यों में से एक पस्चिम बंगाल में इंडि इस पार्टी के बीच गटबंदन को लेकर कभी बात चीट आगे बढ़ती है तो कभी पहिया वही रुख जाता है आखिर ऐसा क्यों हो रहा है रुकावट क्यों है और इस रुकावट के लिए खेद है कि तरह का स्लोगन आगे भी लगता रहेगा क्या चुनाव सर पर हैं अपनी सीटों को एक से बढ़ा कर दो और डो से बढ़ा कर 18 तक पहुंच चुकी है और अब जब भारती जंटा पार्टी के हला यह थाला तनुकूल नहीं है उस परिस्तिती में भारती जंटा पार्टी के लिए राज में लूपहोन छोड़ने जैसे इस दिती जिससे कहीं वो फिर से अठारा या सोला पर ना पहुंच जाए यह हालात क्यों पैदा किये जा रहे हैं आखिर कौन है किसकी वज़ा से पश्चिम मंगाल में कॉंग्रेस टीमसी के बीच बात चीत रुकी हुई है इंडिया गटबंदन में जैसा कि आप जानते हैं कॉंग्रेस पार्टी सब्सक्राइब लेकिन मोटे तोर पर पस्चिम मंगाल में जो हालात बन रहे थे उसमें यही दिख रहा था कि जो लोकल बॉडिज के एलेक्शन हुए भारती जरता पार्टी बहुत पीछे के सकती दिखी और अपना ग्राउंड गेन करता हुआ दिखा अपने आधार को वा 222 सीटों पर मुख्य मुकाबले के हालात पैदा हो सकते हैं या फिर नंबर दो की पोजिशन के लिए अधिकान सीटों पर भारती जरता पार्टी और लेफ्ट के बीच कसम कस हो सकती है अब इसमें कॉंग्रेस पार्टी को टै करना था कि वो लेफ्ट के साथ जाए या टीम योगेंद रियादो जो एक जमाने में उसे फोलोजिस्ट हुआ करते थे योगेंद रियादो राहूल गांधी के साहथ चल रहे थे और योगेंद रियादो ने अपनी तरफ से कांग्रेस और टीमसी के बीच के डेड़्लॉग को खत्म करने की कोशिस की लेकिन वहो नहीं पाया सवाल ही है कि योगेंद रियादों ने कोशिस की सवाल यह भी है कि इंडिया गटबंदन की बैठक के दर्मियान जब ममता बनर जी नहीं कॉंग्रेस पार्टी के नेता इंडिया गटबंदन के अध्यक्ष दलित नेता मलिकारजुन खडगे को देश के अगले प्रधान मंत्री पत के उमिद्वार के तोर पर इंडिया गटबंदन से पेश करने का प्रस्ताओ रख दिया फिर अलाइंस क्यों नहीं फाइनल हो रहा है भरोसे का आलम तो यह है कि कॉंग्रेस पार्टी के अंदर से खडगे साथ प्रधान मंत्री बने एक दलित नेता प्रधान मंत्री बने ये प्रस्ताओ किसी कॉंग्रेसी की बजाए ममता बनर जी ने रखा और अर्भिंद केज किवाल ने उनका समर्थन किया बावजूद इसके कॉंग्रेस पार्टी के साथ सीट शेरिंग नहीं हो रही है पिछले विदान सबाद चुनाओ को देखे तो टीमसी अकेले लड़ी और मंता परणर जी और लेट्ट प्रंट के गटबंदन ने मिलकर चुनाओ लड़ा 2019 में उभर कर सामने आ गई दोजार एकिस में ग्राफ गिरने के बावजूद बिदान सबाव में भारती जनता पार्टी ने अपने लिए प्रिंस्पल अपोजिशन पार्टी की हैसियत हासिल कर ली तो उस हालात में उसके बाद जो लोकल बड़ी के पंचायद के मुनिस्प होसित आगे बढ़ जानी चाहिए ती चर्चा कई दिनों तक हुई कि अब बात्चीत हो रही रही है अब औप अप्चारीग एलान हो जाएगा जैसे यूपी में एलान हो गया महराष्ट में एलान होने की श्तिति करीप आ रही है दिल्ली में हो गया बिहार में कभी भी बLEY हो सकता है गटबंदन में कोई दिक्कत नहीं है चिराग पासवान आभी जाएं तो दोनों हाथ से स्वागत करने की स्थिति है विहार में लेकिन बंगाल में जहां से वारता सुरू हुई थी वही पर रुकी हुई है और ताजा अपडेट रही है कि बंगाल में कोई वारता न जानते होंगे राहुल गांधी और मलिकार जुन खड़ गे जब भारत जोड़ों न्या यात्रा के लिए बंगाल में थे तो जैसा मैंने बताया कि योगेंद्र यादों ने कोशिस की थी लेकिन उन कोशिसों को पलीता कहां से लगा यह सवाल सबसे महत्पूर्ण हो जाता ह महत्पूर्ण इसलिए भी हो जाता है क्योंकि अभी हाल ही में पटना में इंडिया गठबंधन की पहली आपचारिक रैली आप कह सकते हैं जो हुई है उस रैली में कम से कम पडोसी राज बंगाल से ममता बनर जी के आने की उम्मीद थी ममता बनर जी नहीं आई पता नहीं नियोता भी दिया गया नहीं दिया गया उम्मीद है दिया गया होगा लेकिन वो नहीं आई और सवाल ही कि क्या ममता बनर जी को यह लगता है कि अकेले धम भारती जन्ता पाटी को 42 सीटों वाले पस्चिम बंगाल में सोने पर आउट कर देंगी या ममता बनर जी को कहीं न कहीं ये तो नहीं लगता कि तिरकुणात्मक मुकाबले के हालात पैदा होने की वज़े से भारती जंता पार्टी खुद बाखुद निपट रही है या ये परिष्टितियां तो नहीं है कि कॉंग्रेस पार्टी और लेट्ट प्रेंट का गठबंदन जो पहले से चला आ रहा है वो ओवर कॉंफिडेंट है दरसल हकीकत ये नहीं है हकीकत ये है कि पस्चिं बंगाल कॉंग्रेस के एक बड़े नेता है अधीर रंजन चौधरी अधीर रंजन चौधरी को ममता बनर जी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच का गठमंधन बताया जाता है कि जो अंदरोनी सूत्र दावा करते हैं जो बंगाल कॉंग्रेस के लोग नाम नहीं चापने और नाम नहीं बोलने की सर्थ पर उस कंडिशन पर जो सूचनाय साजा करते हैं या टीमसी के लोग वह यहीं कहते हैं कि अधीर रंजन चौधरी एक रोड ब्लॉक की तरह इस गठमंधन में बने हुए हैं कई लोग तो यह सड़ियूं या चुनाओं नहीं भी लडर सकते हैं वैसे कुछ लोग थे बारति जन्ता पार्टी की तरफ रहते बी घरनावाइक करने कि अधीर रन्जन पार्टी कंग्रस में वीपक्ष के नेता। की तरह दरजा दे रखाँ कॉंग्रेश। पाटी के पास कुल सदस्य संख्या यानि 543 का 10 प्रतिसर्ट जो मुख्य विपक्षी दल बनने के लिए यानि 55 सीटों किया हो सकता होती है वो नहीं है 52 सीटे ही कॉंग्रेस को मिली मुख्य विपक्षी दल का दर्जा नहीं मिल पाया लेकिन तब भी कॉंग्रेस ने फ्लोर लीडर का दर्जा जो मुख्य विपक्षी दल की तरह का ही दर्जा होता है उसके करीब करीब समकच का ही दर्जा होता है वो दर्जा अधीर रंजन जीते थे पिछले लोगसवा चुनाओं में वो टीमसी की मदद के बिना जीते थे और उनको लगता है कि फिर जीत सकते हैं और क्या अधीर रंजन चौधरी के द्वारा एक सीट निकाल लिये जाने की वज़े से क्या 42 बंगाल की बाकी 41 सीटों पर भारती जनता पार्टी के लिए हालात अनुकुल छोड़ दिये जाएं कि उनमें से वो 16, 17, 15 जो भी जीतनी है जीत ले गटमंधन जब होता है तो तमाम तरह की छोटी छोटी बातों को पीछे रखना पड़ता है और इस मामले में भारती जनता पार्टी से सीख लेनी चाहिए कि जिन नितीस कुमार ने नरंद मोदी के लिए भोज रद कर दिया था जिन नितीस कुमार ने ये तक कहा था कि मर ज अजपा नेता भी घुसने के जुरत नहीं करते वहां नरंद मोदी नितीस कुमार को माले में खीज कर लेक्या आते हैं तो अलायंस कैसे होता है ये भारती जनता पार्टी से सीख ना चाहिए अजीद दादा चक की पीसिंग चक की पीसिंग और उसके बाद अजीद दादा अलाइंस में भी आ जाते हैं और फिर ग्रेमंत्री अमिर्सा कहते हैं कि अजीद दादा अब आप सही जगह आ गया है तो यह तो बात कम से कम यह कला भारती जंता पार्टी से विपक्ष को सीखनी होगी इंडिया गठबंदन को सीखनी होगी कि गठबंदन की गाटे खोलने के लिये ब्यक्तिकत राख देक्स अस्थान नहीं होना चाहिए अधीर ऑफस्ता अच्छ शोद्रिज्गे संबंद अच्छे नहीं है लेकिन लोग टिए पूरे घठमंदन की बुणियाद ला सिपनगाल के भिना आज की जुराज नित्य किस्थिति है नई दिल्ली में七 आप बंगाल में सुन्या एक दो पर सिमट गई तो भारती जंता पार्टी का दिल्ली में सत्ता में आना भी जितना कड़ा संगर से एक एक सीट की मारा मारी है वहाँ पर सत्ता करीब करीब भारती जंता पार्टी के लिए ना मुंकिन हो सकती है तो इतने क्रूसियल स्टेट में क्य इस पर चर्चा तो फिर किसी और दिन होगी लेकिन जब राहुल गांधी और मलिकार जुन खड़गे पस्चिम बंगाल में थे तो नौ लोग सभा सीटे कॉंग्रेस पार्टी ने टीमसी के साथ बातचीत के लिए रखी थी कहा जा रहा था कि नौ में पांच सीटों पर समझा तो दरसल कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से जिन नौ सीटों पर सीधे सीधे बातचीत करने का फॉर्मूला बनाया गया था खुद मलिकार जुन खड़गे उसमें इंट्रेस्ट ले रहे थे वो नौ सीटे है बुरहानपूर जंगीपूर मालदा नौर्थ मालदा साउथ इन नौ सीटों पर कॉंग्रेस पार्टी ने अपनी तरफ से तै किया कि इसको लेकर आगे बढ़ना इस पर बातचीत करनी है और कोई पांच सीटे कॉंग्रेस के साथ गटबंदन में तै हो जाए और CPM अपने हिसाब से चाहे तो 42 लड़े या उससे कुछ कम सीटों पर ले कि भी तरह का डेड़ लॉक नहीं तूटा है और जो अंदर खाने जानकारी है कि सिर्फ एक ब्यक्ति अधीर रंजन चौधरी लोग सभा में अघोसित तौर पर विपक्ष के नेता उन्हें ही इस गटबंदन से आपत्ती है बाकि किसी को आपत्ती नहीं है उस सवाल है कि उ 30 सीटे 2014 में जीती कॉंग्रेस की पूरे देश से जो संख्याती 44 सीटों की उससे केवल 10 सीटे TMC ने जीती और 2019 में भी जब मुकाबला फस्ता दिख रहा था तब भी 23 सीटे TMC ने जीती और इस लोग सभा के अंदर आज की तारीख में वह तीसरे चौथे नंबर की चौथे बन जाए दरसल इसे इंडिया गठ बंदन के लिए बहुत उचित नहीं माना जा सकता तो आने वाले वक्त में क्या होगा और चुनाओ घोसित होने के पहले या ततकाल बाद समय रहते जब अब कैंडिडेट घोसित करने का दौर सुरू हो चुका है उस दौर में क्या इसी पर भरोसा है टीएमसी और कॉंग्रेस को कि पावन सिंग को टिकट देने से जो बांगला सेंटीमेंट भारती जन्ता पाटी के खिलाफ उभर कर सामने आता देख रहा है और फिर टिकट काटे जाने से भी मामला नहीं संबल रहा है उसी से बंगाल में तय हो जाएगा सब 42 की 42 सीटे इंडिया गट बंधन के की जोली में गिर जाएगी यानि टीमसी कॉंग्रेस और लेफ्ट अलग अलग लड़कर भी 42 की 42 सीटे जीत लेंगे इस हालात को मौझूदा दौर में कल्पना करना निस्चित तोर पर बहुत बचकानी सोच की सोच का परिचायक हो सकता ह लेकिन इंडिया गट मंधन गलतियों का पुदला है इस बात से आप इंकार नहीं कर सकते हैं। अब तक कोई कंक्रीट स्टेटजी वहां बनती हुई मुझे तो नहीं दिखाई दे रही है किसी पत्रकार को भी नहीं दिखाई दे रही है जबकि बीजेपी को वही पर डेंट भी लगाया जा सकता है 20-25 या 30 सीटों का तो भला बंगाल में अलाइंस को ले करके इतनी सुस्त और सुस्ति से जादा व्यक्तिगत रागद्वेश व्यक्तिगत लाइक और डिसलाइक यह पसंद बनाये जा रहा है तो अपन्दाजा लगा सकते हैं कि व्यक्तिगत पसंद और नापसंदगी इन दोनों के आधार पर कभी गठबंदन नहीं बनता और गठबंदन बनेगा नहीं तो कामयाब कैसे होगा देखते हैं पस्चिम मंगाल का मदवेद इंडिया गठबंदन में जितना जल्दी सुझे जितना जल्दी सुलज्जा है उतना जल्दी इस देश में विपक्ष की मजबूत राजनीती के लिए जरूरी है लोग तंत्र का पहिया दरसल सत्ता प पक्षी दलकर दर्जा भी ना मिले तो अब अंदाजा लगा सकते हैं कि सत्ता पक्ष का घोड़ा इतनी बेलगाम रफ्तार से मौजूदा दौर में क्यों दौर रहा है तो देखते हैं क्या होता है उम्मीद है ममता बनरजी पहल करें या सोनिया गांदी पहल करें इनी दो लोगों के सहारे उम्मीद कायम है सोनिया गांधी के बारे में कहा भी जा रहा है कि वह उत्तर प्रदेश में मायावती को साथ लाने में रुची लेती दिख रही है कास यही रुची बंगाल में भी देख जाए तो सब कुछ अभी भी सुलज़ सकता है नमस्कार